नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। चलिए चर्चा करते हैं Nifty Banknifty की कल के लिए। और कल डेट होने वाली है अपनी 11 अक्टूबर 2023। साल के आखिरी पड़ाव में है मार्केट, आखिरी क्वार्टर में है मार्केट। और उम्मीद है दोस्तों आपको टेलीग्राम पे जो लाइव मार्केट में जो एनालिसिस किया था उससे भी फ़ायदा हुआ होगा, जो लेवल पोस्ट किए थे उससे भी फ़ायदा हुआ होगा। ठीक है, तो टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ज्वाइन करना ना भूलें। मेरा प्रीमियम ईटिंग का व्यू था क्योंकि मंगलवार थोड़ा सा ऐसा ही रहता है, और अगर मार्केट को तेज होना था लेवल आपको पोस्ट किया था उन्नीस छः सौ तीस। और अगर आप मुझे पिछले कई दिनों से सुन रहे हैं तो आप ये जांच परख गए होंगे कि ये लेवल है कैसा। ठीक है, शुरू के एक दो घंटे मार्केट थका हारा रहा, पर जैसे ही उसने उन्नीस छः सौ तीस इस लेवल को काटा, ये रहा। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे एक कैंडल एक घंटे की है, एक कैंडल एक घंटे थर्टी मिनट्स की है, सॉरी। ये जो लेवल है 19,630, ये रहा, एक घंटा, आधा घंटा, एक घंटा, फिर आधा घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा। तो ये दो घंटे तो मार्केट इसी चीज़ में ट्राई करता रहा, 630 काटूं कि ना काटूं। ये लेवल पोस्ट किया था 19,630, एस एल 19,600 के साथ। ये फिर तेज़ी पूरी आपको देखने को मिली। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत सही। Banknifty में मैं बेयरिश था तो Banknifty का एक सेल कॉल भी ट्राई किया, बट वहाँ पे 60 पॉइंट ऊपर के करीब। तो एक बार देख ही लेते हैं दोस्तों टेलीग्राम ना, आ, ये रहा, ये रहा टेलीग्राम। ठीक है, ये तो मैंने अभी पोस्ट किए हैं, ये रहे हमारे मैसेजेस। ठीक है, Nifty के जो लेवल थे वो था ये, सेल ये करना है, बाय ये करना है, तो ये ट्रिगर हुआ। और बारह बज के सत्रह के आसपास मैंने सॉरी ना Banknifty में ट्रेड दिया था कि भाई यहाँ पे सेल कर दीजिए, ये एसएल लगा लीजिए। ठीक है, तो Nifty बंद हुआ है फोर्टी फोर थ्री सिक्सटी के करीब, बट उसके बाद मैंने फिर तीन बज के दस मिनट पे अपडेट किया कि Nifty को बी टी एस टी करके जाइए और Banknifty को छोड़ दीजिए भाई, जो साठ पॉइंट का जो भी आपका लॉस है उसको बुक कर लीजिए, इसको कैरी फॉरवर्ड नहीं करना। तो ये थी अपडेट मेरी तीन बज के दस मिनट पे। तो टेलीग्राम पे ये आपको दे दिया था, और दोपहर को जो वीडियो डाली थी वो भी बढ़िया तरीके से आपको समझ में आई होगी। अब चर्चा कर लेते हैं कल की, शुरू करने से पहले। ठीक है, देखिए जो मैं बोल रहा हूँ वैसा उस हिसाब से मार्केट में हो जा रहा है, बढ़िया बात है। पर भैया मेरी वीडियो के बेस पे अगर आप ट्रेड करते हैं, प्रॉफिट और लॉस वो आपका ही है।
उसमें मैं, मेरा चैनल कहीं से रिस्पॉन्सिबल नहीं है, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट भी नहीं हूँ, ठीक है। जस्ट अपना पर्सनल व्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, लेवल जितनी नॉलेज मेरे को है उतना शेयर कर रहा हूँ। चलिए अब कल की चर्चा कर लेते हैं। कल इंपॉर्टेंट दिन है, कल है बैंक Nifty की एक्सपायरी, पर शुरू करेंगे Nifty से। Nifty जो है पूरा बाय ऑन डिप्स का पैटर्न बना हुआ है, ये मैंने कल भी आपके साथ चर्चा की थी। आपने single, double bottom, triple bottom और ये तो क्या चकोर बॉटम, चार बॉटम को क्या बोलेंगे पता नहीं मुझे, क्वार्टर नहीं, क्वार्टर तो नहीं, क्वार्टरली जो भी है भाई, चार प्रकार का बॉटम बना है यहाँ पे। इस कैंडल को अवॉइड कीजिए, ठीक है, ये मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूँ। यहाँ से ये एन की मैंने आपके साथ चर्चा की थी कि ऐसा एन बनता हुआ दिखेगा तो ऊपर तक जा सकता है, ठीक है। और बीटीएसटी भी मैंने इसी कारण से दिया है। बीटीएसटी देने का सबसे बड़ा कारण ये है, मेरी वीकेंड की वीडियो को निकाल के देखिएगा क्यों आज बीटीएसटी बना है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और जो स्किप करके देखते हैं उनके पल्ले घंटा नहीं पड़ने वाला। ये टॉप है 20,222, ये बॉटम है 19,334 और ये इसकी रिट्रेसमेंट की रेंजेस है 23.6, 38.2, ये है 50% और ये है 61.8%। ये पूरा फॉल है। इस लेवल के ऊपर जब निकल जाएगा तो हम इसको कंसिडर करेंगे कि ये एटीएच की तरफ जा रहा है। जब तक इस लेवल को नहीं चलता तो हम यहाँ पे रिट्रेसमेंट दर रिट्रेसमेंट को ट्रेड करेंगे और कहीं से भी रिवर्सल हो सकता है उसके लिए अपने आप को देखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इंट्राडे बेसिस में क्या था, उन्नीस छह सौ तीस के ऊपर बाय था। अब बीटीएसटी कैसे बना? बीटीएसटी ऐसे बना क्योंकि इसकी क्लोजिंग कहाँ पे आ गई है, 38.2 की जो रिट्रेसमेंट है, इसको मैं राइट साइड में लेके आता हूँ। हाँ, क्लोजिंग जो है वो इस रिट्रेसमेंट के ऊपर आ गई है, मतलब 19,675, ये लेवल आपको दिख रहा होगा इधर, इसके ऊपर क्लोजिंग आ गया। अब अगला टारगेट क्या बन जाता है, ये 19,780 के आसपास, ठीक है। इसलिए यहाँ तक इसको जाना चाहिए। बट अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक बहुत ही बढ़िया रेजिस्टेंस का एरिया है, यहाँ पे प्रॉपर एक रेजिस्टेंस है। तो कल अगर आपको, अब सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए, ध्यान से नोट कर लीजिए इस चीज़ को, ठीक है। एक तो रात को ग्यारह बजने वाले हैं भैया, आज भी वीडियो लेट बना रहा हूँ, कोई नहीं दोस्तों, कल से टाइमली वीडियो आ जाएंगी पाँच बजे के आसपास, पाँच छः बजे के बीच में। तो ये वर्क फ्रॉम होम का जो फ़ायदा मिल रहा था ना, वो नहीं हो पा रहा, अब जाना पड़ रहा है। कल अगर आपको उन्नीस सात सौ अस्सी, उन्नीस आठ सौ के आसपास मिलता है कल, ठीक है, इस, इस, इस रेंज में कहीं हमें मिलने की उम्मीद है, क्लोजिंग तो भाई इसी प्रकार आई है, तो उन्नीस आठ सौ पचास ये लगाना है एसएल, यहाँ पे कहीं पे उन्नीस आठ सौ पचास का लेवल ये रहेगा आपका एसएल, और आपको शॉर्ट करना है। ये रिस्क थोड़ा सा लीजिएगा, छोटा सा रिस्क है। नेक्स्ट वीक की कोई एक्सपायरी आप ट्राई कर सकते हैं, मैं प्रेफर करूंगा उन्नीस सात सौ की पुट आप लीजिए, ठीक है, उन, उन्नीस सात सौ, हाँ, उन्नीस, उन्नीस हज़ार सात सौ की put next week, next to next, मतलब जो उन्नीस अट्ठारह अक्टूबर के पास जो जा रहा है ना, उसकी आपको पुट लेनी चाहिए, और बहुत छोटा सा रिस्क है ये उन्नीस आठ सौ पचास, ठीक है, उन्नीस आठ सौ पचास। ये जो ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड अभी भी यही है, ये ट्रेंड नेगलेक्ट हो जाएगा जिस दिन Nifty इस लेवल में आके क्लोज कर देगा। फिर क्या हम कंसीडर करेंगे, थोड़ा सा टाइम फ्रेम को बड़ा करेंगे, देन वी विल लुक कि ट्रेंड ये है, पर कब, जब यहां से लेके जो ये वेव बनी है, सिंपल है, यहां से लेके के जो ये वेव बनी है इसका 61.8% रिट्रेस कर ले, क्योंकि ये जो गिरावट है ये थोड़ी सी, थोड़ा सा क्या इम्पल्सिव नेचर की ही गिरावट है, जबकि ये गिरावट क्या थी, ये एक करेक्टिव नेचर की गिरावट थी। ये मैं वीकेंड पे अच्छे से आपको समझा चुका हूँ, दोबारा रिपीट करने में वीडियो लंबी हो जाएगी, बहुत लोग बोलते हैं कि बहुत लंबी वीडियो बना दी है। तो सिंपल है, मैंने बैंक Nifty का आपको समझा दिया कि कल ऊपर खुलता है, खुलना चाहिए, बढ़िया ज़बरदस्त वाली कैंडल बनी है। ये फ्राइडे का हाई, हाँ एक चीज़ नोट कर लीजिए, उसके बाद की भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब तक मार्केट इस फ्राइडे के हाई के ऊपर है, ये मतलब 19,675, जब तक Nifty इसके ऊपर है वो बाई ऑन डिप्स है।
ठीक है। और Nifty खराब कब हो जाएगा? जब ये जो मंडे मतलब कल की जो कैंडल का लो था। अब ये नोट कर लीजिए आप, अपनी कॉपी किताब कैन में लेके लिख लीजिए। Nifty में आप बाई साइड में बने रहिए जब तक ये इस लेवल के ऊपर है 19,675, है ना। और आपको बिल्कुल बुलिश तेजी दिख जाएगी जिस दिन वो इस लेवल के ऊपर क्लोज कर गया, उस दिन आप पुट कॉल को बढ़िया तरीके से पोजिशनल बेसिस कैरी कर सकते हैं। देखिए फ़र्क है, एक फ़र्क क्या है, बीटीएसटी में फ़र्क होता है, एक होता है पोजिशनल में। बीटीएसटी क्या होता है भैया, कल के लिए ही है, तो कल एक बीटीएसटी के तौर पे बाई किया हुआ है। पोजिशनल बेसिस आप बाई करेंगे जब आप इस रिट्रेसमेंट लेवल के ऊपर क्लोज कर देंगे, यहाँ पे कहीं पे क्लोज कर देंगे, ठीक है। और जब तक Nifty इस फ्राइडे के हाई के ऊपर है तब तक आपको इंट्राडे में डिप्स को बाय करना है, है ना, डिप्स को बाय करना है और इस लेवल के आसपास शॉर्ट करना है उन्नीस आठ सौ पचास का एसएल डाल के आठ सौ आठ सौ पचास के बीच में बाय करिए, सात सौ छः सौ पिछहत्तर के बीच में प्रॉफिट को बुक करके ऊपर से कॉल की तरफ फिर बैठ जाइए। यहाँ पे हुआ क्या है, लोगों ने इधर बाय किया है, इधर शॉर्ट किया है, ये गिरा, बाय किया, फिर ऊपर चला गया, फिर गिरा, फिर बाय किया, फिर ऊपर चला गया, फिर गिरा, फिर बाय किया, ऊपर चला गया। पिछले छः आठ दिन की कहानी यही है। One two three four five six seven, सात दिन की कहानी में क्या है, नीचे आपको उन्नीस पाँच सौ के आसपास, अच्छा इस दिन को भी गिनेंगे तो थोड़ा सा है, उन्नीस आठ पाँच सौ के पास पास सपोर्ट मिला है, ये जोन में सेलिंग हो गई है उन्नीस सात सौ पचास के आसपास। पर जहां पे अभी क्लोजिंग आई है तो ये रेंज जो है शिफ्ट हो जाएगी। यहां से सेलिंग आ रही थी, अब यहां से क्या है बाइंग आ जाया करेगी, और यहां से शायद सेलिंग आ जाया करे उन्नीस आठ सौ पचास के आसपास, ठीक है, ऐसे करके। तो ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको, है ना। छह सौ पचहत्तर के नीचे ही जिस दिन क्लोजिंग आएगी उस दिन मार्केट में बाई ऑन डिप्स जो है खत्म हो जाएगा, रेंज के नीचे शिफ्ट हो जाएगा। बट कल पर्टिकुलरली अगर मैं डे की बात करूं, कल सिर्फ पर्टिकुलरली डे की बात करूं तो उन्नीस आठ सौ पचास का एक एसएल रख के आप सेल का बटन जरूर दबाइएगा। बहुत ही रिस्क छोटा सा है एंड फेवरेबल है, ठीक है, लिया जा सकता है। चलिए अब आते हैं बैंक Nifty पे। बैंक Nifty दोस्तों सेटअप अभी भी ख़राब है, सेटअप यहाँ पे ठीक नहीं है। ये यहाँ से आप लाइन खींचेंगे तो ये नीचे की तरफ है और हो सकता है आपको एक इस प्रकार का कोई पैटर्न बनता हुआ दिखे, इस प्रकार।
तो यहाँ पे बाय, अब देखिए यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, और जहाँ से आज मुड़ा है चवालीस पाँच सौ पे भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। और बाय अगर करना ही है तो फिर नीचे की तरफ 43,800 की तरफ करना है। मैं बीच में यहाँ पे बाय रिकमेंड नहीं करूँगा, यहाँ पे ऊपर से सेल ऑन राइज ही करना है। बैंक Nifty को सेल ऑन राइज ही करना है, उसका परफेक्ट कैंडिडेट है ये। अब करेंगे कहाँ, जैसे आज हमने क्या ट्राई किया था 44,500, ठीक है, 44,500। देखिए तीन प्रकार से आप इसको समझ जाइए, मैं डेली एनालिसिस कर रहा हूँ तो समझ, समझना है भाई। 44,000 के नीचे रहता है तो be on sell side, but अगर इसके ऊपर निकल के तेजी हो गई है तो जितना आप इसको 44,400 के आसपास से सेल कर सकें विद एस एल ऑफ 44,500 उतना बढ़िया है, ठीक है। अब मान लो कल के दिन चवालीस पाँच सौ को भी क्रॉस कर जाता है, फिर आपके पास लेवल निकल के आता है ये, and this level is 44,800। फिर आप यहाँ से एक शॉर्ट ट्राई कर सकते हैं, पर ये शॉर्ट ट्राई करने का मतलब क्या है कि भाई आपका व्यू जो है वो बेयरिश है और मेरा व्यू बैंक Nifty में बेयरिश है, Nifty में बेयरिश मेरा व्यू नहीं है। अब या तो Nifty इसको खींच के इसका सेटअप सुधार दे, इसका सेटअप जो है बुलिश नहीं है, इसका सेटअप सेल ऑन राइज का है, ठीक है। Nifty का सेटअप बाई ऑन डिप्स का है, ठीक है। तो ये है भैया Nifty बैंक Nifty कल के लिए। Nifty का मैंने आपके साथ शेयर किया है, कल एक ऊपर से एक सेल जरूर बनता है और बैंक Nifty का तो जरूर बनता है 44,800 का एसएल लेके। बाकी कुछ चेंजेस होंगे दोस्तों तो टेलीग्राम पे मैं आपके साथ बैठा ही हूँ, वहाँ पे मैं आपको अपने लेवल शेयर कर देता हूँ, वो मैं वहाँ पे शेयर कर दूँगा। तो वीडियो फ़िलहाल ये है, अ, कुछ लोग तो काफ़ी सुबह देखेंगे, एक्सट्रीमली सॉरी गाइस, थोड़ा सा ना बहुत दिनों बाद मैंने ऑफिस जाना शुरू, शुरू किया। अब कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ट्रेडिंग करते हो तो ऑफिस क्यों जाते हो ये वो। भैया मैं वो चमन आदमी नहीं हूँ जो ये वीडियो डालेगा कि ट्रेडिंग कर रहे हो जॉब छोड़ दो, ठीक है। बॉल्स घंटा <laughs> ट्रेडिंग कर रहे हो जो ट्रेडिंग, अरे ये साल नेगेटिव है मेरा, मैं खुल बोल रहा हूँ 2023 ट्रेडिंग में नेगेटिव रिटर्न्स में हूँ मैं। रिटर्न्स क्या लॉस होता है, रिटर्न्स तो उसमें लॉस में हूँ पिछले 4 साल में। ये साल मेरा अब तक नुकसान में जा रहा है, ठीक है। मई जून जुलाई ये 3 महीने भैया तगड़ा लॉस झेला है मैंने। अगस्त ठीक था तो मैंने स्ट्रेटजी को चेंज करी, सितंबर न्यूट्रल एंड ये अक्टूबर ठीक चल रहा है, ठीक है, बट नेट लॉस है। तो यहाँ मेरी ऐसी स्ट्रेटजीज फेल हुई हैं जो लास्ट 4 साल में फेल नहीं हुई है, इस ज-, ये मई जून जुलाई के मार्केट में।
तो ये है, जॉब वॉब नहीं छोड़नी चाहिए ट्रेडिंग के चक्कर में। ट्रेडिंग जो लोग ऐसी वीडियो डालते हैं बेवकूफ़ बनाते हैं आप लोगों को, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।